घर में निगेटिव एनर्जी का होना एक आम समस्या है जब आपके घर में नकात्मक उर्जाएं जादा हो जाती है तो तनाव बढ़ता है लड़ाई जगड़े होते हैं बिमारियां परेसान किये रहती हैं और घर की निगेटिव एनर्जी को दूर करने के भी कई तरीके हैं लेकिन उसके पहले एक और चीज जानने कि घर में निगेटिव एनर्जी की मातरा कितनी है यानि एकदम से बहुत ज़्यादा है थोड़ी थोड़ी है इसका भी एक सरल प्रियोग हमारे सास्त्रों में इसका प्रियोग का मिलता है तो आज हम आपके साथ बहुत सारी बाते साजा करेंगे और जिस प्रियोग की आज हम बात करेंगे नकात्मक उर्जा को चेक करने और न नेगेटिव एनरजी को दूर करने के लिए कुछ खास प्रियोग किये जाते हैं लेकिन कुछ ऐसी वी चीजें हैं जो घर की नकात्मक उर्जा को बढ़ा देती हैं इनमें हैं टुटा पुटा हुआ बेकार में पड़ीवी चीजें वस्तुएं खास कर इलक्ट्रोनिक समान ज लिए क्या करें कैसे बढ़ाएं यह भी हम जानेंगे तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि घर के नकात्मक उर्जा को कैसे चेक करें आपको लेना है एक कटोरी में पानी कटोरी स्टील का हो काच का हो कोई भी ले सकते हैं आप चाहें तो ग्लास भी ले सकते हैं कटोरी लें और 7 लौंग अपने हाथों में ले, लौंग हमें साथ 119 इस तरह से लिजेगा बिसम संख्या में, जोडे में नहीं लेना, 7 लौंग ले अपने हाथ में, दाहिने हाथ में ले, और मुठी बांधना नहीं है, हाथ को खुला रखें, अब हाथ को खोल कर अपने पूरे घर में गूमिए याद रखिए आप चाहें तो ये परियोग आप सिर्फ अपने रूम के लिए भी कर सकते हैं आप पूरे घर के लिए भी कर सकते हैं तो पूरे घर में आपको इस लॉंग को हाथ में लेकर घूमना है कटोरी की पानी को पहले ही लाकर आप कहीं पर रख दें घर में क और चुशन एक सब सुथ हो ए hmm उससे गूब कर आएनगे तब तक पानी इस्तीर हो चुका होगा क्योंकि जब यहादों से डाल दें बानी जो कटोरी में आपने रखा है उसमें उसको डूबोना नहीं है हाथ से डाल दें जैसे गिर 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 कुछ देर छोड़ दें उन लॉंग को पानी में न छूना है न हीलाना है करीब 5-10 मिनट के बाद आप चेक कीजे और ये चेक करने का तरीका क्या होगा अगर आपके सभी 7 लॉंग याद रखिए सभी 7 लॉंग आपने जितना भी लॉंग लिया है 7, 9, 11 अगर पानी में तैर रही हो तो इसका मतलब है घर में निगेटिव एनरजी नहीं है आपका घर बहुत अच्छा है अगर 5 या 6 लॉंग खड़ी हो जाए खड़ी होना मतलब जो लॉंग में फूल होता है फूल उपर की ओर हो जाएगा डंडल नीचे की ओर चला जाएगा उसको कहते हैं खड़ा होना अगर ऐसा हो तो घर में बहुत ज़्यादा निगेटिव एनरजी है लेकिन अगर 4 या उससे कम लॉंग खड़ी हो तो इसका मतलब है कि मद्ध्यम निगेटिव एनरजी है यानि निगेटिव एनरजी तो है पर मद्ध्यम है तो खड़ी जो लॉंग होता है निगेटिव एनरजी को दिखलाता है हमेशा ही इस बात को याद रखिएगा अब अगर आपके घर में निगेटिव इनर्जी है तब क्या परियोग करेंगे सबसे पहला लॉंग की 27 लॉंग की एक माला बना ले याद रखिए उसको आप धागे से बांद बांद कर माला बना सकती है या सकते हैं फिर इसको घर के मुख्य दरवाजे पर कहीं पर बांद दीजिए किस से बनाएंगे काला धागा से बनाईएगा ज्यादा अच्छा रहेगा ये परियोग आप किसी भी सनीवार अभीवार मंगलवार के दिन कर सकते हैं घर में पूजा पाठ करें संख बजाएं सुबह साम घर को साफ रखें मकड़े के जाले ना लगने दें लॉंग का इस्तिमाल करके घर में नेगेटिव एनरजी को आप आसानी से चेक तो कर सकते हैं लेकिन आप मान लेते हैं हैं आपके लॉंग बता है आप के घर में बहुत सारे करें सोम बार के दिन जब साम में दिया बाती करें तब उसमें पीली सर्सों के कुछ दाने डाल कर जलाएं सनी बार के दिन जब दिया बाती करें तब उस दीपक में काली मिर्च के दाने एक दाना ही सही पर डाल कर फिट जलाएं इससे नकात्म कुर्जा हैं धीरे-धीरे दू दूर होने लगती है लॉंग के तेल पानी में डाल कर सभी कमरों में छिड़काओ करें तो भी इससे घर के नकात्मक उर्जा दूर होती है आप चाहे तो लॉंग को पानी में बॉयल करके फिर उस पानी को भी छिड़क सकते हैं तो नकात्मक उर्जा को आकरसित करने वाली ची कर नियमित रूप से पूजा करना है मंत्र जब कीजिए आप हनुमान चली साब पढ़ सकते हैं स्री सीवायन नमस्तुभ्यम का जाप कर सकते हैं जो सुखत सकात्म कुर्जा प्रभाह करता है घर में ऑक्सीजन छोड़ने और नकात्म कुर्जा को दूर करने वाले कुछ पौधे लगा सकते हैं यह नहीं कि कोई भी पौधा लाकर लगा लिए सबसे अच्छा होता है आपके घर में गिंदे का पुस्प का पौधा लगाईए आपका घर का जो नकात्मकता है वो दूर होगा पौज़ेटी बढ़ेगी हम आपसे बिदा लेते हैं जानकार या अच्छी लेगा तो लाइक कर सबस्क्राइब करें सेर करें कमेंट करें धन्यवा